सोचो कि वो इंसान कितना खूंखार होगा जो अपनी बच्ची तक को मारने में जरा सा भी नहीं झिझका। तमिलनाडु के जंगली डाकू veerappan की दो बेटियां होती हैं। जब उसकी तीसरी बेटी जन्म लेती है तो वो बहुत मुश्किल में पड़ जाता है। दरअसल जब ये छोटी सी बच्ची रोती है तो जंगल में दूर दूर तक उसकी आवाज़ गूंजती है। ऊपर से पुलिस उसे पकड़ने के लिए पूरी तैयारी में होती है। इस बच्ची की आवाज़ पुलिस तक ना पहुंचे और veerappan गिरफ्तार ना हो जाए, इसी डर से वो खुद अपनी छोटी सी मासूम बच्ची को गला घोंटकर उसे मार देता है। veerappan की पूरी लाइफ के बारे में जानने के लिए आप मेरे चैनल पर जाकर ये वाली वीडियो देख सकते हैं।